प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात विषय सामाजिक विज्ञान के अंदर पुस्तक इतिहास में पाठ चार विश्व में भारतीय संस्कृति का प्रसार उड़ान कार्य पुस्तिका के कार्यपत्रक हल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल को देख रहे हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और अपने साथियों को शेयर जरूर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास का कार्यपत्रक एक। कार्यपत्रक एक में आपसे पूछा है, अपने अनुभव के आधार पर उत्तर देना आपको। आप अपने ज़िले में बाहर शहर में कौन कौन से कारणों से जाते हो? तो प्यारे बच्चों, आप पढ़ाई करने के लिए जाते होंगे या कोई खरीदारी करने के लिए जाते होंगे, किसी शादी में जाते होंगे या कोई आपको बीमारी है तो उसका इलाज कराने के लिए भी जाते होंगे। आगे है, दूसरे स्थान पर जाकर आप खान पान पहनावा आदि में क्या अंतर देखते हैं? अगर उदाहरण के तौर पर हम पंजाब में जाएँ तो उसका खा, उनका खान पान संस्कृति व धर्म में भिन्नता है, अलग है। आपने देखा होगा आपका पड़ोसी राज्य है पंजाब, वहाँ पर उनका पहनने का जो ढंग है वो अलग है, धर्म अलग है, रहन सहन अलग है। दो स्थानों पर रहने वाले लोगों के जीवन में भिन्नता क्यों पैदा होती है? तो यही कारण है उनके आवश्यकता, जलवायु, धर्म, संस्कृति, खान पान, रहन सहन, इनके कारण से उन दोनों के अंदर भिन्नता पैदा हो जाती है। आपके अनुसार विदेशी व्यापार कौन से रूप में सर्वाधिक होता था, जल मार्ग अथवा वायु मार्ग अथवा स्थल मार्ग से? तो अगर आप अपने पाठ के अंदर पढ़ें तो जल मार्ग द्वारा विदेशी व्यापार जो था वो सबसे ज़्यादा होता था। आगे है, आपके आसपास के बड़े कुछ स्कूलों के नाम लिखो। तो जैसे मैंने सिरसा डिस्ट्रिक्ट के अंदर चोपटा ब्लॉक में रहता हूँ तो वहाँ पर government model senior secondary school जो है वो सबसे बड़ा है, तो उसका नाम मैंने लिखा है। तो आप भी यहाँ अपने आसपास जो है, जिस ज़िले में जिस गांव में आप रहते हो तो अपने आसपास जो स्कूल है उनके नाम लिख सकते हो। आपके अनुसार अनपढ़ रह जाने का क्या कारण है? तो अनपढ़ता के कारण आज के इस वैज्ञानिक व तकनीकी युग में हम अपने आप को असहाय महसूस करते हैं, यानी उन लोगों को कुछ भी समझ नहीं आता। जैसे कंप्यूटर ले लो, अगर एक अनपढ़ व्यक्ति है तो वो कंप्यूटर को नहीं चला सकता है। विश्वविद्यालय में कौन सी शिक्षा दी जाती है? आप अपने मानसिक स्तर के अनुसार व्याख्या दें। तो उच्च शिक्षा व व्यावसायिक शिक्षा दी जाती है। इसके बाद में पहले और अब के व्यापार में क्या अंतर था? तो प्यारे बच्चों, पहले व्यापार जल मार्ग से होता था, धीमी गति से होता था और पड़ोसी राज्यों के साथ होता था सिर्फ। आज का व्यापार जल मार्ग, वायु मार्ग, स्थल मार्ग से व देश विदेशों के साथ ऑनलाइन व्यापार भी होता है। आगे है कार्यपत्रक तीन। क है, क्या आपने विदेश यात्रियों को आते जाते देखा है? तो बिल्कुल हाँ देखा है। वे हमारे देश में क्यों आते हैं? तो आप उत्तर दोगे प्यारे बच्चों, वो घूमने के लिए आते हैं, यानी भ्रमण के लिए आते हैं, व्यापार करने के लिए आते हैं और यहाँ की संस्कृति को जानने के लिए आते हैं, क्योंकि हमारे भारत देश की संस्कृति है वो सबसे अच्छी है। क्या हमारे देश के लोग भी दूसरे देश जाते हैं? अगर हाँ तो क्यों? हाँ बिल्कुल जाते हैं। भ्रमण के लिए कई लोग घूमने भी जाते हैं, कई लोग शिक्षा ग्रहण करने जाते हैं और कई लोग व्यापार या नौकरी के लिए जाते हैं। विश्व के अन्य भागों में बैठे लोगों से संपर्क कैसे किया जा सकता है? तो इंटरनेट के प्रयोग से या मोबाइल प्रयोग से हम कर सकते हैं। आगे है कार्यपत्रक चार। पाठ को ध्यान से पढ़ो और निम्न तालिका को भरो। पहले है भारतीय विद्वान लिखने हैं, तो मैंने यहाँ पर लिखा भारवी, कौटिल्य, ऋषि भारद्वाज, आर्यभट्ट।
भारतीय विश्वविद्यालय की बात करें तो नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, वल्लभी, पुष्पगिरी लिखा है। धर्म प्रचारक अगर आपकी बुक में से पढ़ के लिखे तो आदि गुरु शंकराचार्य, गुरु नानक देव जी, महावीर, गौतम बुद्ध, कबीर। विदेशी यात्रियों की बात करें तो हेनसांग, फाहियान और अलबरूनी मैंने यहाँ पर लिखा हो, तो आप भी अपनी पुस्तक को पढ़ करके यहाँ से लिख सकते हो। कार्यपत्रक पाँच छः विषयों के भारतीय संस्कृति का प्रसार करने में निम्नलिखित की क्या भूमिका है? तो भारतीय विद्वान जो थे उन्होंने अपनी संस्कृति का प्रचार जो है देश विदेशों के अंदर भी किया। तो भारतीय संस्कृति को एक स्थान से दूसरे स्थान तक फैलाने में किसका सहयोग रहा? भारतीय विद्वानों का। आगे शिक्षा का प्रभाव, हमारी संस्कृति पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होती है, तो किसके प्रभाव से? शिक्षा के कारण से ही स्थानांतरित होती है। जैसे ही हमारी अगली पीढ़ी आएगी हम उसको शिक्षा देते हैं भी बेटा ऐसा करना चाहिए, ये करना चाहिए, जैसे संस्कृति ही तो है तो दो पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होती रहती है। धर्म का प्रभाव सहनशीलता व भाईचारा बढ़ता है। ग्रंथों का, ग्रंथ जो है हमारी जो संस्कृति है उसको लिखित रूप में संजोए रखते हैं। तो ये था प्यारे बच्चों अध्याय अध्याय जो हमने किया चार विषयों में भारतीय संस्कृति का प्रसार। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।